सो, जैसे गाइस आप लोगों ने लास्ट एपिसोड के अंदर देख लिया था कि जो लू फैंग था वो हेरिटेज हॉल के अंदर एंटर कर चुका था। हेरिटेज हॉल वो जगह थी जहाँ जाके लू फैंग को अपना इनहेरिटेंस मिलने वाला था। वही वहाँ पे आते ही जो लू फैंग था उसे एक बुढ़ा देखने के लिए मिला था। वो जो बुढ़ा होता है वो लू फैंग की तरफ़ स्माइल करते हुए देखता है एंड कहता है मैं इस ड्यूचू पैलेस की एक सोल हूँ एंड मैं तुम्हारी मदद करूँगा तुम्हारी एक्सचेंज करने में रिसोर्सेज के लिए। लू फैंग स्माइल करके कहता है एंड कहता है आपका बहुत बहुत धन्यवाद। के बाद वो बुढ़ा लू फैंग को समझाता है कि जितने भी नए गेस्ट होते हैं उन लोगों के पास लगभग लगभग वन लाख मेरिट्स का एक फ्री एक्सचेंज कोटा होता है। According to the rules of heritage hall जिस बंदे के पास जितने ज़्यादा मेरिट होंगे, वो उतने ज़्यादा हेरिटेजेस को एक्सचेंज कर सकता है, उतने ज़्यादा रिसोर्सेज को खरीद सकता है। लू फैंग उस बुड्ढे से पूछता है कि मैं किस तरीके के हेरिटेज और किस तरीके के रिसोर्सेज को देख सकता हूँ। वो बुड्ढा लू फैंग को बताता है कि क्योंकि तुम्हारे पास बस एक लाख मेरिट्स है तो उसके मदद से तुम उन सारे हेरिटेज एंड रिसोर्सेज को देख सकते हो जो कि वन मिलियन मेरिट्स के बीच में आते हैं। क्योंकि लू फैंग के पास एक लाख मेरिट्स है तो वो दस लाख के अंडर अंडर ही जितनी भी हेरिटेज और रिसोर्सेज थे उनको देख सकता था। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर लू फैंग के पास तीन मिलियन मेरिट्स होते तो वो थर्टी मिलियन से ज़्यादा हेरिटेजेस को देख सकता था। लू फैंग कुछ टाइम के अंदर इस चीज़ को समझ जाता है। के बाद वो जो बुढ़ा होता है वो अपने हाथों को वेव करता है और लू फैंग के सामने एक बहुत बड़ी स्क्रीन अपीयर हो जाती है, जिसके ऊपर काफ़ी सारी डेंस इन्फॉर्मेशन लिखी हुई थी। सारे के सारे हेरिटेज जो लू फैंग के सामने आए थे, ये ऊपर से नीचे आए थे, यानी कि हाई टू लो रैंक के हिसाब से। इसके बाद वो बुढ़ा यहाँ से चला जाता है एंड कहता है, जैसी तुम्हारा इनहेरिटेंस सिलेक्ट हो जाए तो मुझे आवाज़ लगा देना, तुम अपना टाइम ले सकते हो, यहाँ पे कोई भी टाइम लिमिट नहीं है। तो सबसे पहला इनहेरिटेंस लू फैंग को दिखा था, वो था कॉज एंड इफ़ेक्ट एम्बर उसको एक्सचेंज करने के लिए लगभग लगभग वन मिलियन मेरिट की ज़रूरत थी। जो cause and effect origin avenue था, इसको यूज़ करने के लिए आपको हुयान पावर की ज़रूरत होती है। हुयान पावर भी चॉस पावर की तरह ही होती है, लेकिन ये थोड़ी सी अलग होती है। जो हुयान पावर होती है, वो जनरली केज के आउटसाइड के अंदर यूज़ होती है। इसकी जो पावर होती है, वो सेम लेवल के कंपेरिजन के अंदर उसके बियॉन्ड होती है। यानी कि गाइस जो चॉस पावर होती है, वो केज के अंदर की पावर होती है, लेकिन जो हुआन पावर होती है, वो केज के बाहर की पावर होती है। एंड चॉस पावर की कंपैरिजन के अंदर हुआन पावर ज़्यादा पावरफुल होती है। वही यहाँ पे हम लोगों को कुछ और ट्रेजर्स देखने के लिए मिलता है, यानी कि हुयान स्पेस रेमेंट फॉर्मेशन इसके एट वॉल्यूम से एंड वॉल्यूम वन की कीमत वन मिलियन मेरिट के आसपास थी। डेफिनेटली इस तरीके के अगर आप किसी वॉल्यूम को कॉम्प्रहेंड करना भी चाहो तो इसके जो रिक्वायरमेंट्स होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा होते हैं। जैसे कि आपके पास स्पेस ओरिजिन एवेन्यू होना चाहिए एंड उसकी काफ़ी ज़्यादा एक्सट्रीमली हाई इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। साथ ही साथ हुयान पावर के बारे में भी आपको काफ़ी ज़्यादा डीप नॉलेज होना चाहिए। इससे पहले आप ऐसे किसी वॉल्यूम को कॉम्प्रहेंड करते हो, उसको आपको सबसे पहले हुआन पावर को कॉम्प्रहेंड करना सीखना पड़ता है। एंड हुयान पावर को कॉम्प्रहेंड करने के लिए आपको हुयान मटीरियल्स की ज़रूरत पड़ती है। And guys Huan power basically cage के बाहर की पावर्स होती है। जैसे कि लू फैंग अभी ओरिजिन के अंदर रह रहा है, लेकिन जब वो ओरिजिन कॉन्टिनेंट के बाहर कदम रखेगा तो वो जो जगह होती है वो एक तरीके से बाहर की जगह होती है। जैसे कि अर्थ और स्पेस होता है, वैसे ही ओरिजिन कॉन्टिनेंट और ओरिजिन कॉन्टिनेंट के बाहर की जगह होती है। एंड बाहर वाली जगह पर ही आप लोगों को हुयान पावर देखने के लिए मिलेगी। यहाँ पे काफ़ी सारे रिसोर्सेज थे, जो लू फैंग था वो हर एक रिसोर्स को क्लिक कर करके उसकी इन्फॉर्मेशन को पढ़ रहा था ताकि उसे नॉलेज मिले। आफ्टर ऑल इनमें से ज़्यादातर चीज़ों को वो खरीद तो नहीं सकता था, बट इन सब चीज़ों के बारे में वो इन्फॉर्मेशन लेना चाहता था। लू फैंग को एक चीज़ काफ़ी अच्छे तरीके से समझ चुकी थी कि जितनी भी चीज़ें हुआन पावर से रिलेटेड थी उन सारी चीज़ों की कीमत काफ़ी ज़्यादा थी।
एज कंपेयर टू नॉर्मल चीज़ें। यहाँ पे हम लोग को और भी रिसोर्सेज देखने के लिए मिलता है, जैसे कि टाइम ओरिजिन एवन्यू जो कि लगभग लगभग नौ लाख मेरिट्स का था। यहाँ पे हम लोग को एक ब्लड बीटल आर्मर भी देखने के लिए मिल सकता था, जिसकी कॉस्ट लगभग लगभग आठ लाख मेरिट्स के आसपास थी। वही यहाँ पे एक गॉड किंग लेवल का वेपन भी था, जिसकी कीमत लगभग लगभग आठ लाख मेरिट्स की थी। अल्टॉट यहाँ पे काफी सारी चीजें थी जिनके ऊपर लू फैंग का दिल आ गया था। लेकिन इस वक्त जो लू फैंग था वो काफी ज्यादा गरीब था, उसे इस वक्त वो बस किसी एक ही चीज को ले सकता था जिससे फिलहाल के लिए उसका काम चल जाए। क्योंकि जो लू फैंग था वो origin of avenue of life को फॉलो कर रहा था, इसलिए वो लाइफ स्पिरिचुअल लीनिएज को फॉलो करता है। ये भी एक ट्रांसफॉर्मेशन मैटर थी जिसकी जरूरत लू फैंग को सबसे ज्यादा थी। फिलहाल अभी वो इसके अलावा किसी और चीज को नहीं ले सकता था क्योंकि ये चीज उसके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस रखती थी। यहाँ पे एक और चीज थी जिसका नाम था 72 ब्लेड ऑफ डिस्ट्रक्शन। ये एक टेक्निक थी, इसके मदद से आप ओरिजिन ऑफ डिस्ट्रक्शन को कॉम्प्रहेंड कर सकते थे। अल्टॉट जो लू फैंग था उसके पास 9 बाउंड्री ब्रेकिंग ब्लेड्स थी, लेकिन उसके कंपैरिजन के अंदर ये वाली जो 72 ब्लेड्स ऑफ डिस्ट्रक्शन थी काफ़ी ज़्यादा पावरफुल थी, क्योंकि लू फैंग एक ही चीज़ ले सकता था इसलिए वो लाइफ स्पिरिचुअल लीनिएज को ले लेता है। वही जो लू फैंग होता है उसे इस चीज़ को लेने में काफ़ी ज़्यादा लंबा टाइम लग जाता है क्योंकि वो काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन एंड काफ़ी सारी अलग अलग चीज़ों के ऊपर नज़र घुमा रहा था, क्योंकि लू फैंग ने इस तरीके के नज़ारे आज तक अपनी ज़िंदगी में कभी भी नहीं देखे थे। जैसे Lu Feng at the end life spiritual lineage को सिलेक्ट कर लेता है, वो उस बुढ़े को वापस से बुलाता है जो कि काफ़ी ज़्यादा लंबे टाइम से लू फैंग का इंतजार कर रहा था। बट ये जो बुढ़ा था ये काफ़ी अच्छे तरीके से जानता था, अब इसे आदत पड़ चुकी थी यहाँ पे इस तरीके से इंतजार करने की। जितने भी नए गेस्ट आते थे वो लोग काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड होते थे एंड वो कोई भी चीज़ लेने से पहले काफ़ी ज़्यादा लंबे टाइम तक उन सारी चीज़ों के बारे में नॉलेज वगैरह और बाकी सारी चीज़ें इकट्ठा करते थे। एंड आफ्टर ऑल इस जगह को बनाए इस तरीके से गया था कि अगर आपके पास बस एक लाख मेरिट्स भी होंगे फिर भी आपको दस लाख मेरिट्स तक के इनहेरिटेंस दिखाए जाएंगे। एंड वो इसलिए दिखाए जाते हैं ताकि आप ज़्यादा महंगे इनहेरिटेंस को देख के और ज़्यादा आकर्षित हो सके, आपके मन में और ज़्यादा मोटिवेशन आए और ज़्यादा आप मेहनत करो और मेरिट्स के लिए। एंड जब लोग इस तरीके से देखने दिखाने में लग जाते हैं तो डेफिनेटली टाइम तो लगता है। जो लू फैंग होता है वो डायरेक्टली उस बुड्ढे से कहता है कि वो एट रिवोल्यूशन लाइफ फॉर्म को एक्सचेंज करना चाहता है उसका फर्स्ट रिवोल्यूशन के साथ। वो बुड्ढा थोड़ा सा सरप्राइज होता है क्योंकि जो लू फैंग था उसने एक ही बारी के अंदर पूरा पूरा अपना वन लाख मेरिट कॉइन्स खत्म कर दिए थे, वो भी बस एक इनहेरिटेंस के लिए। लेकिन लू फैंग उससे कहता है कि हाँ वो इस चीज़ को लेना ही चाहता है। के बाद वो बुड्ढा कुछ नहीं कहता, वो अपने हाथों को वेव कर देता है एंड लू फैंग के सामने एक डिटेल इनहेरिटेंस आ जाता है एंड काफी सारी वास्ट नॉलेज। एंड इस नॉलेज को ऑब्जर्व करने के लिए भी लू फैंग को काफी ज्यादा लंबा टाइम लग जाता है। आफ्टर ऑल जो लू फैंग था उसके पास हमेशा से एक डिटेल इनहेरिटेंस की काफी ज्यादा कमी थी। उसके पास भले इनहेरिटेंस ऑफ ओरिजिन था जो कि उसको मास्टर जाओ शेंकी से मिला था जिससे वो काम चला रहा था फिलहाल, बट स्टिल वो इतना ज्यादा डिटेल नहीं था कि आफ्टर ऑल जो मास्टर जाओ शेंकी थे वो भी इस यांग फैंग एशियन कंट्री के एक गेस्ट थे। तो आप सोच सकते हो कि मास्टर जाओ शेंकी भी यही से इनहेरिटेंस उठाया करते थे। लू फैंग को अब जाके समझ आ रहा था कि ये जितने भी पावरफुल कंट्रीज है वो सारी की सारी इन दो एशियन कंट्रीज के गेस्ट क्यों बनना चाहती है, क्योंकि जो इनहेरिटेंस एंड रिसोर्सेज इन दो एशियन कंट्रीज के पास है वो किसी के पास भी नहीं है। जब Lu Feng great Dao of life origin के जो नॉलेज था उसे अपने अंदर ऑब्जर्व कर रहा था, वो काफ़ी ज़्यादा शौक था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि ये चीज़ सही में कितनी ज़्यादा प्रोफाउंड और कितना ज़्यादा मिस्टीरियस है। जो भी आज तक उसे पता था उन सारी चीज़ों से ये जो चीज़ थी ये काफ़ी ज़्यादा परे थी। एंड जो लू फैंग ने ये जो इनहेरिटेंस लिया था ये इतना ज़्यादा स्पेशल इनहेरिटेंस नहीं था, ये एक बेसिक लेवल का इनहेरिटेंस था, बट स्टिल ये इतना ज़्यादा प्रोफाउंड और इतना ज़्यादा मिस्टीरियस लग रहा था लू फैंग को। लू फैंग मन ही मन कहता है अब जाके समझ आया कि जो टियानमू एशियन कंट्री है जिसके पास एक सेक्टर बीस्ट है पीक लेवल का, उसकी भी क्यों हिम्मत नहीं होती कि वो यांगफेंग एशियन कंट्री जैसे या फिर थंडर लॉर्ड एशियन कंट्री जैसे बड़े एशियन कंट्रीज के साथ पंगा ले। लू फैंग इनहेरिटेंस को लेते हुए गेट के बाहर निकल जाता है एंड बाहर निकलते निकलते भी उसके दिमाग में यही सब चीजें चल रही थी। वही बाहर हम लोग को चूयू देखने के लिए मिलता है जो कि लू फैंग का इंतजार कर रहा था। लू फैंग चूयू की तरफ देखते हुए कहता है मुझे माफ करना भाई, मुझे आने में थोड़ी सी देर हो गई। जो चूयू होता है वो हंसते हुए कहता है अरे अरे कुछ नहीं, अभी तक तो अंधेरा होना बाकी है। आफ्टर ऑल जो चूयू था वो भी जानता था कि ये सब चीजें करने में काफी ज्यादा लंबा टाइम लगता है, लेकिन स्टिल जो लू फैंग था वो थोड़ा जल्दी आ गया था अंधेरा होने से पहले। चूयू लू फैंग से कहता है बाय the way तुम्हारे लिए जो एम्परर चू है उन्होंने ऑलरेडी रहने की व्यवस्था कर दी है, तुम्हारे लिए एक केव बना दिया गया है, यानी कि तुम और तुम्हारे डिसाइपल सर्वेंट तुम सब उस केव के अंदर भी शिफ्ट हो सकते हो। उसके बाद जो चूयू होता है वो लू फैंग को चू सिटी के अंदर लेके जाता है जहाँ पे लू फैंग की केव थी। वैसे देखा जाए तो यहाँ पे और भी काफी सारी केव्स थी एंड यहाँ पे जितने भी लोग रहते थे वो सारे के सारे हाई रैंकिंग रॉयल फैमिलीज के मेंबर थे। एंड क्योंकि जो लू फैंग था वो भी कोई ऑर्डिनरी पर्सन नहीं था, वो एक पीक लेवल का चॉज मास्टर था, तो डेफिनेटली उसको यहाँ पे भी इज्जत मिल रही थी। इसके बाद जो चूयू होता है वो लू फैंग को एक गेस्ट ऑर्डर दे देता है जिसकी मदद से वो अपनी इस पूरे के पूरे केव को कंट्रोल कर सकता था। आज से ये जो केव है ये हमेशा हमेशा के लिए ब्रदर लू ही की है। वही वहाँ पे हम लोग को मोयो किंगैंग और मुरुशा भी देखने के लिए मिल सकता था क्योंकि तुरंत अपने केव के बाहर आते हैं एंड वो लू फैंग को ग्रीट करता है। लू फैंग की जो केव थी लगभग लगभग हंड्रेड मिलियन किलोमीटर लंबी चौड़ी थी। साथ ही साथ इस केव के अंदर की जो फॉर्मेशन थी वो तो और भी ज़्यादा पावरफुल थी। एंड ये जो फॉर्मेशन थी ये क्योंकि चू कैपिटल के अंदर वो जो भी फॉर्मेशन लगी होती मेन फॉर्मेशन वहाँ से थोड़ा सा पावर कलेक्ट करती थी, इसलिए जो फॉर्मेशन थी वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल थी। यानी कि एक तरीके से आप ऐसा हिसाब लगा सकते हो कि इवन जो लू फैंग है वो अगर खुद भी चाहे इस जगह की फॉर्मेशन को तोड़ना तो वो नहीं तोड़ सकता। इस चीज़ से लू फैंग समझ चुका था कि वो बस चू कैपिटल की बस 0.001% पावर का इस्तेमाल कर रहा था अपनी के फॉर्मेशन के अंदर, मतलब वो नहीं कर रहा था, इस्तेमाल हुई थी ऑलरेडी। वो जो 0.001% पावर थी वही इतनी ज़्यादा पावरफुल थी कि लू फैंग उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता था। इस तरीके से आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि जो पावर पूरे के पूरे चुट्टू सिटी को कंट्रोल कर रही होगी वो कितनी ही ज़्यादा पावरफुल होगी। आफ्टर ऑल ये जो चुड्डू सिटी है इसे एंसेस्टर एशियन यांगफेंग कंट्री के द्वारा कल्टीवेट किया गया था। वही चूयू के साथ कुछ टाइम बात करने के बाद जो लू फैंग होता है वो चूयू से कहता है मुझे माफ करना ब्रदर चूयू, लेकिन मुझे आपसे एक छोटी सी मदद चाहिए थी। वही जो चूयू होता है वो लू फैंग से कहता है अरे भाई बोल बोल, तू तो भाई जैसा है। लू फैंग चूयू से बताता है कि उसका एक रिलेटिव है जो कि नॉर्दर्न एज चौ स्टेट के अंदर रहता है एशियन फ्लेम विंड कंट्री के, एंड वो यिनजिन सिटी गार्ड का एक डिप्यूटी जनरल भी है। वही जो चूयू होता है वो लू फैंग से थोड़ा सा शॉकिंग वेव के अंदर पूछता है तुम्हारा वो जो रिलेटिव है वो इतने ज़्यादा डेंजरस प्लेस के ऊपर क्यों रह रहा है बॉर्डर्स की। लू फैंग कहता है कि मुझे आपकी मदद की जरूरत है ताकि आप उन्हें यहाँ पे लेके आ सको। एंड इस वक्त जो लू फैंग जिस पर्सन की बात कर रहा है वो और कोई नहीं, वो Teacher Origin है। Lu Feng finally Teacher Origin को अपने पास बुलाना चाहता है।
ताकि वो दोनों एक ही जगह पे रहे एंड लू फैंग उनकी मदद कर सके। लू फैंग चूयू से कहता है कि आपकी काफ़ी ज़्यादा मेहरबानी होगी कि अगर आप मेरे उस रिलेटिव को चुड्डू के अंदर सेफली लेके आ पाओ। चूयू दो सेकंड के लिए सोचता है एंड फिर कहता है सिंस वो ब्रदर लूहे के रिलेटिव है तो मैं कोशिश कर सकता हूँ, लेकिन चाहे वो आपके रिलेटिव्स या फिर फ्रेंड क्यों ना हो, मैं उन्हें ओपनली डिस्पैच तो नहीं कर सकता, क्योंकि जितने भी फ़र्स्ट क्लास मार्किस है, वो इस वक्त सारे के सारे मेरे ऊपर आग लगा के बैठे होंगे। अगर उनको पता चला कि वो आपके रिलेटिव्स वगैरह है तो मे बी वो उनके साथ कुछ गलत कर सकते हैं। क्योंकि गाइस जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि यहाँ पे कुल मिला के सात फ़र्स्ट क्लास मार्किस है एंड उन्हीं सात में से अभी एक नया नया बंदा चूयू बना हुआ है। तो डेफिनेटली जो ऊपर के छह लोग होंगे, वो चूयू से थोड़ा बहुत जलते होंगे। एंड जैसे अगर उन लोगों को पता चलेगा कि जो चूयू का गेस्ट ऑफिशियल है, यानी कि लू फैंग उसका कोई रिलेटिव उन लोगों के कब्जे के अंदर है मतलब उनके हाथ के नीचे काम कर रहा है तो वो डेफिनेटली उसको कोई नुकसान पहुँचाने की कोशिश कर सकते हैं ताकि वो चूयू को ब्लैकमेल कर सके फ्यूचर के अंदर। इसके बाद जो चूयू होता है वो थोड़ा टाइम सोचता है एंड फिर कहता है, मैं तुम्हारे साथ अपनी एक खुद की पर्सनल गार्ड्स की टीम भेजूँगा जिनके पास एक टोकन भी होगा एंड उनके साथ तुम अपने किसी सर्वेंट को भेज सकते हो जो कि बीजू चौस प्रोविंसेस के अंदर जाएँगे इंजन सिटी के अंदर। वो वहाँ से डायरेक्टली तुम्हारे रिलेटिव को यहाँ पे लेके आ जाएँगे एंड वहाँ पे हम लोग को काफ़ी ज़्यादा शांति के साथ जाना होगा और काफ़ी ज़्यादा शांति के साथ आना होगा। एंड यही चीज़ ज़्यादा बेटर होगी कि मेरे गार्ड्स को उस टोकन का इस्तेमाल ना करना पड़े। एक्चुअल में गाइस ये जो टोकन है, इस टोकन में ज़्यादा कुछ है नहीं, बस इतना है कि ये जो टोकन है, ये चूयू से बिलोंग करता था। चूयू भी एक हाई क्लास का मार्किस है तो डेफिनेटली अगर वो किसी दूसरे प्रोविंसेस से किसी बंदे को रिक्रूट करके यहाँ पे लाता है एंड अगर रास्ते में कोई दिक्कत आती है तो वो डेफिनेटली चूयू के नाम का वो टोकन दिखा सकता है। लेकिन यही ज़्यादा बेटर होगा कि वो वो टोकन ना दिखाए एंड बिना टोकन के वो शांति से लू फैंग के रिलेटिव यानी कि Teacher Origin को यहाँ पे लेके आ जाए। एक बार वो टोकन अगर उन लोगों को दिख गया तो उनको कहीं ना कहीं पता चल जाएगा कि जो चूयू है उसका उस पर्सन के साथ कोई ना कोई लेना देना है। एंड ये चीज़ अगर बाकी के मार्किस को पता चली तो डेफिनेटली वो उस पर्सन को नुकसान पहुँचाने की ज़रूर कोशिश करेंगे। जो चूयू होता है वो कुछ पर्सनल गार्ड लू फैंग के साथ भेज देता है एंड उनके साथ एक टोकन भी होता है। वही जो लू फैंग होता है वो उन गार्ड्स के साथ लूसा को भेजता है, यानी कि मोरुशा को। होता मोरुशा ही था जो कि जानता था कि Teacher Origin भी origin कॉन्टिनेंट के अंदर आया एंड लू फैंग को अगर सबसे ज़्यादा किसी की फिगर है पूरे के पूरे origin कॉन्टिनेंट के अंदर तो वो Teacher Origin ही है। इवन जो मोरुशा था वो ये भी जानता था कि जो Teacher Origin है वो लू फैंग के लिए मोरुशा से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि चूयू ने लू फैंग की इतनी ज़्यादा मदद की थी, इसलिए जो लू फैंग होता है वो चू को thanks कहता है। बट जो चूयू होता है वो लू फैंग से कहता है कि ब्रदर लू है, आपको नहीं पता यहाँ पे कितना ज़्यादा ब्रूटल कंपटीशन होता है रॉयल फैमिलीज़ के बीच में। इवन मैं सात मेजर मार्किस के अंदर आता हूँ बट उसके बाद भी मेरे से जो हायर लेवल के ऊपर के मार्किस है, यानी कि जो पहले के छह मार्किस है, वो डेफिनेटली कुछ ना कुछ ऐसा करने की कोशिश करेंगे जिससे मुझे दिक्कत आई है एंड मुझे नुकसान पहुँचाने के लिए इवन वो आपके क्लोज रिलेटिव्स को भी नुकसान पहुँचा सकता है। लू फैंग कहीं ना कहीं ये सब चीज़ें मनी मन समझ चुका था। उसके बाद फाइनली हम लोग को देखने के लिए मिलता है मोरुशा कुछ गार्ड्स के साथ फाइनली चूयू प्रोविंसेस के लिए निकल जाता है। एंड मोरुशा से जाने से पहले लू फैंग ने एक चीज़ कह दी थी, अगर उन्हें रास्ते में कोई भी दिक्कत आती है तो मोरुशा Teacher Origin को प्रोटेक्ट करने के लिए अपने रियल पावर्स का इस्तेमाल कर सकता है, यानी कि अपने पीक लेवल के चॉस पावर्स का। यानी कि अभी तक जो मोरुशा था उसने अभी तक अपनी बस इटरनल ट्रू गॉड्स लेवल तक की पावर्स का इस्तेमाल किया था एंड वो सभी के सामने बस एक इटरनल ट्रू गॉड बन के ही घूम रहा था। बट अगर असल में देखा जाए तो शायद से मोरुशा लू फैंग से भी ज्यादा पावरफुल है। मोरुशा लू फैंग से कहता है कि मास्टर मैं कोशिश करूंगा कि मुझे अपनी पावर्स का इस्तेमाल करने की नीड ना पड़े, इवन मैं काफी ज़्यादा क्रिटिकल सिचुएशन के अंदर क्यों ना हो, बट अगर सही में ऐसी कोई मुसीबत आती है या फिर Teacher Origin के ऊपर कोई जान का खतरा आता है तो वो एक सेकंड के लिए भी पीछे नहीं हटेगा। मोरुशा जानता था कि अगर एक बार उसकी आइडेंटिटी गलती से भी एक्सपोज हो गई यहाँ पे तो जो यांग फे एंशिएंट कंट्री वो बहुत ज़्यादा पावरफुल है एंड इसके थ्रू लू फैंग के ऊपर भी और उसके ऊपर भी काफ़ी सारी मुसीबतें आ सकती है। एक बार जब लू फैंग थोड़ा सा पावरफुल हो जाए उसके बाद वो आराम से चॉज मास्टर बन के घूमे या गॉड किंग लेवल का वॉरियर बन के घूमे, किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी। वही हम लोग को मोरुशा देखने के लिए मिलता है एक बहुत बड़ी सी शिप के अंदर, जहाँ पे मोरुशा के साथ हम लोगों को कुछ पर्सनल गार्ड्स भी देखने के लिए मिल सकते थे जो कि चूयू ने भेजे थे। ये लोग काफी ज्यादा तेजी से नॉर्थर्न ईगल चॉज एस्टेट की तरफ जा रहे थे। वही जो लू फैंग था वो भी ओरिजिन एंसेस्टर को ऑलरेडी इस चीज के बारे में बता चुका था कि उसको मोरुशा लेने के लिए आने वाला है। इवन मैं आप लोगों को एक चीज बता दूं कि जो ओरिजिन एंसेस्टर है यानी कि Teacher Origin, उनको भी मोरुशा के बारे में नहीं पता कि मोरुशा एक सेक्टर बीस्ट है। इस चीज के बारे में लू फैंग ने लिटरली किसी को नहीं बताया। हम लोग को लू फैंग अपने स्टार टावर के अंदर देखने के लिए मिलता है जो कि एक इनर स्पेस के अंदर आराम से बैठ के उसको जो न्यूली रिसोर्सेज मिले थे यानी कि एट कैलेमिटी लाइफ फॉर्म वो उसको प्रैक्टिस कर रहा था। जब लू फैंग इस इनहेरिटेंस को कॉम्प्रहेंड कर रहा था तो वो मनी मन कहता है ये इनहेरिटेंस ये सही में काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है, क्योंकि ये केज वर्ल्ड के अंदर का अपीयरेंस और केज वर्ल्ड के बाहर का अपीयरेंस ये दोनों तरीके की इन्फॉर्मेशंस को रिवील कर रहा था। इस इन्फॉर्मेशंस को देखने के बाद लू फैंग को एक्चुअल में पता चल रहा था कि उसकी क्या औकात है इस origin कॉन्टिनेंट के अंदर। इस वक्त वो पूरे के पूरे origin कॉन्टिनेंट के अंदर एक तिनके के समान भी नहीं है। अपने नए रिसोर्स के अंदर लू फैंग को कुछ इन्फॉर्मेशन पता चलती है, जैसे कि जो origin कॉन्टिनेंट है उसे सुप्रीम लॉज के थ्रू गवर्न किया जाता है। ये सारे के सारे जो सुप्रीम लॉज है वो थ्री थाउजेंड प्रिमिटिव यूनिवर्स के आसपास घूमते हैं एंड ये सारे के सारे जो थ्री थाउजेंड प्रिमिटिव यूनिवर्स है ये सारे के सारे केज्ड वर्ल्ड है। इवन जिस दुनिया में लू फैंग रहता था यानी कि थ्री थाउजेंड प्रिमिटिव यूनिवर्स के अंदर से एक यूनिवर्स के अंदर, उस एरिया के अंदर यानी कि उस जगह पे भी सुप्रीम लॉज का ही आतंक था, यानी कि एक तरीके से सुप्रीम लॉज के थ्रू ही सारी की सारी चीजें कंट्रोल होती थी। भले ही फिर वो किसी नए लाइफ फॉर्म की ब्रीडिंग हो, रिकॉग्निशन हो, या फिर स्मॉल यूनिवर्स का बनना, या फिर किसी का मरना, जितनी भी चीजें होती थी ये सारी की सारी सुप्रीम लॉज के अकॉर्डिंग ही होती थी। देखिए आपको एक और एग्जांपल देता हूँ, जो लू फैंग की परफेक्ट डिवाइन बॉडी है वो किसी भी इन्फिनाइट डिवाइन बॉडी से काफी ज्यादा बड़ी है एंड उसके अंदर जो पावर की स्टोरेज होती है वो काफी ज्यादा है। एंड इवन जो लू फैंग की परफेक्ट डिवाइन बॉडी है वो किसी भी चीज के अंदर कन्वर्ट हो सकती है, वो किसी भी चीज का रूप ले सकती है, इवन वो गायब भी हो सकती है। एंड ये जो गायब होने वाली एबिलिटी एंड किसी भी चीज का रूप लेने वाली एबिलिटी है, ये एबिलिटी लू फैंग ने खुद से कॉम्प्रहेंड नहीं की, ये एबिलिटी लू फैंग को सुप्रीम लॉस के थ्रू दी गई थी। लू फैंग ने बस इन सब चीजों का एक एसेंस को समझा था। एंड रही बात इस एबिलिटी की, तो ये तो लू फैंग को सुप्रीम लॉस के थ्रू ही मिली थी। फिलहाल तो जो लू फैंग था वो एक ही चीज सोच रहा था कि उसका ये जो एट रिवोल्यूशन लाइफ फॉर्म वाला इनहेरिटेंस है ये काफी ज्यादा बेसिक टाइप का इनहेरिटेंस है, स्टिल ये इतना ज्यादा स्पेशल है, लेकिन अगर बाकी के एक्सपेंसिव इनहेरिटेंस वो कितनी ही ज्यादा स्पेशल हो सकता है। जो lord of Shi and lord of Yu जिनसे लू फैंग को बदला लेना था, ये भी एशियन फ्लेम विंड कंट्री के गेस्ट थे।
ये लोग जो भी इनहेरिटेंस यहाँ से एक्सचेंज वगैरह करते होंगे, वो डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होते होंगे, क्योंकि आफ्टर ऑल उन लोगों का लेवल और लू फैंग का लेवल भी काफ़ी ज़्यादा अलग है। लू फैंग सोच रहा था कि पहले उसे ऐसा लग रहा था कि वो थोड़ा बहुत पावरफुल हो गया है एंड वो अपने मास्टर का बदला ले सकता है, लेकिन अभी उसे समझ आ रहा था कि अपने मास्टर का बदला यानी कि मास्टर जाओशेंकी का बदला लेना इतना भी ज़्यादा आसान नहीं होने वाला उसके लिए। अभी भी lord of Yu and lord of Shi इन दोनों के बीच में और लू फैंग के बीच में ज़मीन और आसमान का अंतर था। एंड इसी चीज़ से लू फैंग को एक चीज़ समझ आई थी कि जितना ज़्यादा तुम्हें नॉलेज होता है चीज़ों के बारे में, उतना ही ज़्यादा धीरे धीरे करके तुम हम्बल बनते जाते हो। अपने सारे इनहेरिटेंस को देखने के बाद लू फैंग को फाइनली अपनी औकात पता चल गई थी। उसको पता चला था कि यहाँ पे हुयान नाम की भी एक पावर होती है, जो कि नॉर्मल चॉस पावर के कंपैरिजन के अंदर काफ़ी ज़्यादा अलग होती है एंड काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होती है। थॉट जो लू फैंग के पास पहले जितने भी लाइफ सेविंग एबिलिटीज़ थी, वो सारी की सारी abilities eight revolution life form के सामने कुछ भी नहीं थी। यानी कि ये जो रिसोर्स लू फैंग ने अभी अभी लिया था, इसके सामने वो सारी उसकी पुरानी लाइफ सेविंग एबिलिटीज़ वो कुछ भी नहीं थी। एंड ये जो रिसोर्स था, ये तो बस एक बेसिक टाइप का रिसोर्स था। इस चीज़ से आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि एक बेसिक सा रिसोर्सेज उसी ने लू फैंग की पुरानी जितनी भी लाइफ सेविंग एबिलिटीज़ थी उसको ख़त्म कर दिया। यानी कि उसके बराबर की पावर जनरेट कर दी। तो इस चीज़ से आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि एक बेसिक सी चीज़ भी यहाँ पे लो फैंग की फुल पोटेंशियल जितनी पावरफुल है। इस वक्त वो सोच रहा था कि आफ्टर ऑल जो मास्टर जाओ की थे वो भी बिल्कुल भी कमज़ोर नहीं होंगे, because वो उस टाइम थ्री किंग्स से बच के फ़ूड किंगडम से भागे थे। डेफिनेटली उस टाइम उनके वो जो भागने के मेथड्स होंगे वो डेफिनेटली बिल्कुल भी ऑर्डिनरी नहीं होंगे। जैसे जैसे लू फैंग का नॉलेज बढ़ रहा था वैसे वैसे उसे एक एक्यूरेट जजमेंट आ रहा था कि एक्चुअल में उसकी जो मास्टर की स्ट्रेंथ है उसकी ट्रू स्ट्रेंथ कितनी ज़्यादा पावरफुल होगी। फिलहाल के लिए वो अपने मास्टर से तो काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर था, काफ़ी ज़्यादा बेकार था। डेफिनेटली अगर उसे अपने मास्टर का बदला लेना था तो उसे काफ़ी ज़्यादा पावरफुल बनना था अभी भी। तो इन सब चीज़ों के बारे में सोचना बंद कर देता है एंड फाइनली वापस से इनहेरिटेंस को प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर देता है। वही सीन शिफ्ट होता है हम लोगों को नॉर्थन पार्ट देखने के लिए मिलता है यांग फेंग एशियन कंट्री का। वही ये जो नॉर्थन पार्ट था इसी के अंदर एक छोटा सा सिटी था जिसका नाम था यिनजू सिटी। यिनजू सिटी वैसे तो एक थर्ड क्लास सिटी था, बट चलिए यांग फेंग एशियन कंट्री के अंदर थर्ड लार्जेस्ट सिटी के अंदर आता था। एंड देखा जाए तो इसका जो साइज था वो लगभग लगभग हुआंग सिटी के बराबर में ही था। एंड रही बात यहाँ की मिलिट्री पावर की, तो यहाँ की जो मिलिट्री स्ट्रेंथ थी वो इतनी ज़्यादा पावरफुल थी कि जिजियो चॉस कॉन्टिनेंट और लियोन चॉस कॉन्टिनेंट इन दोनों कॉन्टिनेंट्स को वो एक ही बारे में हटा सकते थे। लू फैंग के अकॉर्डिंग जो उसका सर्वेंट था यानी कि मुरुशा, वो आज ही के दिन यिनजिन सिटी के अंदर पहुंचने वाला था। वही हमें एक छोटा सा रेस्टोरेंट देखने के लिए मिलता है इस सिटी के अंदर, जहाँ पे जो युआनजू था यानी कि Teacher Origin, वो यहाँ पे बैठ के आराम से दारू पी रहे थे फर्स्ट फ्लोर के ऊपर बैठते हुए। एंड रेस्टोरेंट के अंदर एक कोने वाली सीट के ऊपर बैठ के जहाँ पे विंडो थी वहाँ से वो बाहर के नज़ारे का लुत्फ उठा रहे थे। आफ्टर ऑल वो यहाँ के एक डिप्यूटी जनरल थे सिटी गार्ड्स के, सो इसलिए उनको थोड़ी बहुत इज्जत मिलती थी। एंड आफ्टर ऑल यहाँ पे बस एक डिप्यूटी जनरल नहीं था, यहाँ पे दो डिप्यूटी जनरल थे सिटी गार्ड्स के अंदर, जिसके अंदर ये दोनों की दोनों बारी बारी से शिफ्ट के अंदर काम करते थे। जियांजू फ्री टाइम के अंदर इधर उधर घूमता था तो दूसरा डिप्यूटी जनरल वहाँ की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता था। हम लोगों को देखने के लिए मिलता है एक वेटर आता है जो कि रिस्पेक्टफुली कुछ फूड और वाइन इस पर्सन के लिए लेके आता है। टॉट जो हमारे टीचर ओरिजिन थे, भले ही कहने के लिए तो वो बस एक इटरनल ट्रू गॉड थे बट स्टिल क्योंकि वो डिप्यूटी जनरल थे, इसलिए उनकी थोड़ी मोड़ी प्रेजेंस थी सिटी के अंदर एंड नॉर्मल ऐसे छोटे मोटे जो रेस्टोरेंट्स के वेटर होते थे, उनको इसके साथ काफ़ी ज़्यादा रिस्पेक्टफुली बिहेव करना पड़ता था। हमारे जो टीचर ओरिजिन थे, वो आराम से दारू पीते पीते खाना खा रहे थे एंड आराम से वेट कर रहे थे, क्योंकि उनको पता था कि उन्हें लेने के लिए कोई आने वाला है। अभी अचानक से युआनजू जिस खिड़की के पास बैठा था, वहाँ से एक काफ़ी ज़्यादा पावरफुल टेरिफाइंग ऑरा देखने के लिए मिलता है। अंजू जैसे उस डायरेक्शन के अंदर देखता है तो हमें वहाँ पे एक यंग मैन देखने के लिए मिल सकता था, जो कि एक स्नेक लाइक फ्लाइंग बीस्ट के ऊपर बैठ के पूरी की पूरी हिंजो सिटी का चक्कर काट रहा था। वही इसके पीछे हम लोगों को कुछ गार्ड्स भी देखने के लिए मिल सकते थे, जो कि इसे फ्लाइंग बोट्स के अंदर पीछे पीछे इसका पीछा कर रहे थे। एक्चुअल में ये जो बच्चा था, ये एक एलाइट था, यानी कि गैरिसन का सेकंड सन था। जो युआनजू था, उसने इस पर्सन को पहली नज़र के अंदर पहचान लिया था। कुछ लोगों को गैरिसन नाम थोड़ा समझ नहीं आया होगा तो मैं आपको बता दूँ कि ये जो गैरिसन है, ये यिनजियो सिटी का एक गेस्ट ऑफिशियल है, जो कि चौज रिलम के ऊपर है। एंड यहाँ की जो सिटी बॉर्डर्स है, यहाँ की गार्डिंग वगैरह करना इस गैरिसन नाम के पर्सन की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। एंड ये जो गैरिसन है, इसके कुल मिला के दो बच्चे हैं। इसका जो सबसे बड़ा बेटा है, वो एक गॉड किंग लेवल के वॉरियर को वॉरशिप करता है। कि एक गॉड किंग लेवल के वॉरियर का डिसाइपल है। उसका जो दूसरा बेटा है, उसका दूसरा बेटा हमेशा उसी के साथ रहता था। उसका जो दूसरा बेटा था, उसने अपने दूसरे बेटे को एक चौज रिलम का एक बीज दिया था। एंड उसी बीस्ट के ऊपर बैठ के ये पूरी की पूरी यूनियन सिटी का चक्कर काटते रहता था। एंड आफ्टर ऑल देखा जाए तो ये जो बीस्ट था, उसने उसके बाप ने इसलिए दिया था ताकि वो बीस्ट उसकी प्रोटेक्शन कर सके सही मौके आने पे। एंड क्योंकि वो जो बीस्ट था वो कोई ऑर्डिनरी बीस्ट नहीं था एंड वो एक चौध रिलम का बीस्ट था, इसलिए काफ़ी सारे लोगों को इस बंदे से काफ़ी ज़्यादा जलन होती थी कि ये जो बीस्ट था ये कोई ऑर्डिनरी नहीं था, इसको खरीदने के लिए भी काफ़ी ज़्यादा पैसों की ज़रूरत थी। जितने भी इटरनल ट्रू गॉड थे पूरी की पूरी यूनजू सिटी के अंदर, वो सारे के सारे इस बंदे से जलते थे क्योंकि ये बंदा पूरी सिटी के अंदर एक चौध रिलम के बीस्ट के ऊपर बैठ के सवारी करता था, मतलब घूमता रहता था। क्योंकि ये जो बंदा था ये यहाँ के गेस्ट ऑफिशियल यानी कि एक चौज रिलम के वॉरियर का बेटा था, इसलिए इस बंदे के साथ कोई पंगा लेने के बारे में भी नहीं सोचता था। ये जो बंदा होता है ये एक बंदे के पास जाता है, यानी कि एक बुढ़े के पास, जिसका नाम था अंकल हान। वो अंकल हान से कहता है, अंकल हान मैंने सुना है कि जो मेरे फादर है वो फाइनली रिट्रीट से बाहर आ चुके हैं। जो बंदा था ये काफी ज़्यादा लंबे टाइम से सिटी के बाहर था, लेकिन जैसे ही इसको पता चलता है कि इसका बाप रिट्रीट से बाहर आ चुका है तो ये तुरंत उससे मिलने के लिए आ गया था। ये अंकल हान इस बंदे को कहता है कि जो मास्टर है वो अभी अभी रिट्रीट से बाहर आया है, तो आपको इतनी ज़्यादा जल्दबाजी करने की कोई नीड नहीं है। तभी वो बंदा कहता है कि एक्चुअल में अंकल हान मुझे अपने फादर को अपना ये बीज दिखाना है, काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ ये बीज दिखाने के लिए। तभी वो जो बीस्ट होता है वो हवा में दो गुलाटियाँ खाता है एंड इस बंदे के सामने आके खड़ा हो जाता है। एंड आफ्टर ऑल ये जो बीस्ट था ये चौथ रिलम का बीस्ट था, तो इसको देख के अच्छे अच्छे लोगों की फट जाती थी। वही काफी सारे इटरनल ट्रू गॉड दूर से ही इस बंदे को देखते के चल रहे थे एंड वो मनी मन सोच रहे थे ये बंदा ये है क्या एक्चुअल में, ये बस एक गेस्ट ऑफिशियल का बेटा है जो कि चौथ रिलम के ऊपर है। इसका बाप जो कि गेस्ट ऑफिशियल है वो क्योंकि एशियन कंट्री यांग फैंग का गेस्ट ऑफिशियल है, इसलिए उसके बाप को इतने सारे रिसोर्सेज मिलते हैं। कोर एलाइट स्टूडेंट्स होंगे या फिर जो बच्चे होंगे जो कि एलाइट फैमिली से बिलोंग करते होंगे, रॉयल फैमिली से बिलोंग करते होंगे कोर के अंदर, उन लोगों को जो रिसोर्सेज वगैरह मिलते होंगे वो तो हमारे एक्सपेक्टेशन से भी ज्यादा होंगे। इस बंदे को देखते हुए जो हमारे टीचर ओरिजिन होता है वो भी मनी मन कह रहे होते हैं, क्योंकि उनको पता था कि जो लू फैंग है वो भी इस वक्त एक गेस्ट ऑफिशियल बन चुका है एशियन यांग फैंग कंट्री का। तो इस वक्त जो लू फैंग को रिसोर्सेज वगैरह मिल रहे होंगे वो भी इसी बंदे के बाप जितने, यानी कि गैरिसन जितने मिल रहे होंगे, जो कि यहाँ का जनरल है। सेम मोमेंट के ऊपर हम लोगों को मोर्चा देखने के लिए मिलता है, जो कि कुछ गार्ड्स के साथ फाइनली रेस्टोरेंट के अंदर एंटर कर चुका था। जो गार्ड्स होते हैं वो बाहर ही रुक जाते हैं, जो मोरुशा होता है वो डायरेक्टली युआन जू के सामने आके खड़ा हो जाता है। मोरुशा होता है वो पहली नजर के अंदर टीचर ओरिजिन को पहचान लेता है, क्योंकि मोरुशा तो सबके बारे में जानता था, लेकिन मोरुशा के बारे में कोई भी नहीं जानता था। वही जब जियानजू मोरुशा की तरफ देखता है तो वो लूसा को देखते हुए ग्रीट करता है। युआनजू को एक्चुअल में पता नहीं था कि लूसा कौन है, उसको बस इतना पता था कि जो लूसा है वो LuO FENG का एक सर्वेंट है। एंड LuO FENG ने पहले ही मोरुशा का एक डिटेल अपीयरेंस युआनजू को भेज दिया था, तो उसके मदद से वो लूसा को पहचान लेता है। मोरुशा टीचर ओरिजिन की तरफ देखते ही कहता है कि मैं अपने मास्टर के कहने पे यहाँ पे आपको लेने के लिए आया हूँ। युआनजू कहता है ठीक है, हम यहाँ से अभी निकल सकते हैं, इससे पहले मैं यहाँ से निकलूँ मुझे किसी और गार्ड को अपनी ड्यूटी सौंपनी होगी। लेकिन तभी मोरुशा उसे रोक देता है एंड कहता है इस वक्त किसी को भी ये नहीं पता चलना चाहिए कि हम यहाँ से बाहर निकल रहे हैं, हम जितना ज्यादा शांति से यहाँ से बाहर निकल पाए उतना ही ज्यादा अच्छा होगा। एंड रही बात ये ड्यूटी हैंड ओवर वगैरह करने की, तो ये सारी चीजें पहले ही अरेंज हो चुकी है। इस वक्त बस हमें शांति से यहाँ से निकलना है। इसके बाद जो मोरुशा होता है वो डिप्यूटी जनरल यानी कि युआनजू को अपने एक स्पेस सीक्रेट ट्रेजर के अंदर रख लेता है। फिर उन गार्ड्स के साथ जो मोरुशा होता है वो शांति से यहाँ से निकल जाता है पतली गली नाप के। डॉट ये जो गार्ड्स थे ये काफी ज्यादा कंफ्यूज थे, इन गार्ड्स को तो ये भी नहीं पता था कि यहाँ पे इनके आने का पर्पस क्या है। ये लोग बस मोरुशा का पीछा कर रहे थे। एंड इन गार्ड्स के हाथों के अंदर एक टोकन दिया गया था जो कि चू यू का था। उनको बस इतना पता था कि अगर कोई दिक्कत आई तो उनको ये टोकन दिखाना है, जिसके मदद से कोई भी उनको कुछ भी नहीं बोलेगा, क्योंकि जो चूयू था वो एक फर्स्ट क्लास का मार्किस था, उसी के ऑर्डर के ऊपर ये लोग यहाँ पे आए थे। चूयू नहीं चाहता था कि बाकी के जो फर्स्ट क्लास के मार्किस है उनको इन सब चीजों के बारे में कुछ भी पता चले, इसलिए उसने पहले ही कह दिया था इस टोकन के इस्तेमाल तभी करना जब जरूरत हो। टाइम के बाद जैसे ही वो लोग वापस से चुड्डू सिटी के अंदर लौट जाते हैं, उनके पास वो जो युआनजू का टोकन था वो भी डिसअपियर हो जाता है। हम लोगों को गैरिसन देखने के लिए मिलता है जो कि एक गेस्ट ऑफिशियल था, वो अपने बेटे से मिलता है। अभी अचानक से गैरिसन को एक मैसेज मिलता है जो फर्स्ट क्लास का मार्किस है रॉयल फैमिली के अंदर, जो अभी अभी नया मार्किस बना यानी कि चू यू, उसने एक्चुअल में एक एप्लीकेशन डाला है एक पर्सन के ट्रांसफर का जो कि डिप्यूटी जनरल है उनके सिटी गार्ड का, जिसका नाम युआन है। इस देख के जो गैरिसन था वो थोड़ा सा शॉक होता है। एक फर्स्ट क्लास का मार्किस एक्चुअल में उसने एक ट्रांसफर ऑर्डर दिया है, वो भी एक छोटे से पर्सन के लिए, एक छोटे से डिप्यूटी जनरल के लिए। ये चीज़ थोड़ी सी अजीब सी थी। इस तरीके के जो ट्रांसफर ऑर्डर थे वो डायरेक्टली रॉयल फैमिली की तरफ से पास होते हुए आते थे। तो गैरिसन जैसे जो छोटे मोटे लोग होते थे वो इन सारे ट्रांसफर ऑर्डर्स को बिल्कुल भी रिफ्यूज नहीं कर सकते थे। बट ये तो ऊपर ऊपर की बात थी, अगर गैरिसन चाहता तो वो रिफ्यूज कर सकता है। उसके बाद जो गैरिसन होता है वो अपने कुछ चेले को ऑर्डर देता है कि जाके देखो कौन है ये युआन एंड ये सिटी गार्ड के अंदर भी कहाँ पे है। उसके जो सर्वेंट होता है वो कहता है हम डिप्टी जनरल युआन को लोकेट नहीं कर पा रहे, ऐसे लगता है कि वो ऑलरेडी यूनजो सिटी को छोड़ चुका है। चीज सुन के जो गैरिसन होता है वो थोड़ा सा शॉक हो जाता है। नेक्स्ट ही मोमेंट उसके दिमाग के अंदर एक थॉट आता है, डेफिनेटली ये जो पर्सन है इसकी आइडेंटिटी बिल्कुल भी ऑर्डिनरी नहीं है। जो मार्किस चूजू है उसको इस पर्सन की काफी ज्यादा चिंता है, इसलिए उस बंदे ने इस बंदे को काफी ज्यादा शांति से यहाँ से कल्टी मार के निकलवा दिया ताकि मैं इस बंदे के साथ कुछ भी गलत ना कर सकूं। टॉट जो गैरिसन था वो बस एक गेस्ट ऑफिशियल था एंड वो किसी भी टॉप क्लास के मार्किस के ऑर्डर को डिनाई नहीं कर सकता, ना उसके पास ऐसी कोई पावर थी। स्टिल वो क्योंकि एक पावरफुल गेस्ट ऑफिशियल था चौथ रिलम का तो इसलिए वो चाहता तो कुछ मुसीबतें पैदा कर सकता था इन सब चीज़ों के अंदर। तक बाकी के चू लीनियज के जो फ़र्स्ट क्लास मार्किस थे, उनको इन सब ट्रांसफ़र ऑर्डर्स वगैरह के बारे में पता चलता। तब तक ऑलरेडी जो हमारे टीचर ओरिजिन थे, वो जिंजिन सिटी को छोड़ चुके थे। पाँच दिनों के बाद हम लोगों को चड्डू के अंदर मुरुषा देखने के लिए मिलता है, जो कि शांति से लू फैंग के केव के अंदर आ चुका था। वही मुरुषा के साथ हमारे थे ओरिजिनल एंसिस्टर यानी कि teacher origin. Actually teacher origin से मिलने से पहले जो लू फैंग था, उसने ऑलरेडी टीचर ओरिजिन को एक चीज़ नोटिफाई कर दी थी यहाँ पे आके इन लोगों को एक दूसरे के साथ किस तरीके से बात करनी है कि आसपास के लोगों को ऐसा नहीं लगना चाहिए कि इन दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा क्लोज रिलेशनशिप है। एंड वैसे भी टीचर ओरिजिन को तो लू फैंग हमेशा अपने साथ ही रखने वाला था। स्टिल अगर वो बाहर भी जाते हैं तो किसी को ये नहीं लगना चाहिए कि वो लू फैंग के काफ़ी ज़्यादा क्लोज है। तो इसलिए जो लू फैंग था वो युआनजू को टीचर ओरिजिन की जगह पे युआनजू ही कह के पुकारता है डायरेक्टली उनके नाम से। वही जो टीचर ओरिजिन थे वो भी लू फैंग को डायरेक्टली लू फैंग कह के पुकार रहे थे। इसके बाद जो लू फैंग होता है वो टीचर ओरिजिन को ग्रीट करता है एंड ग्रीट करने के बाद वो मुरुषा को भेज देता है। मुरुषा जानता था कि जो लू फैंग है वो टीचर ओरिजिन को उससे भी ज़्यादा प्यार करता है, क्योंकि टीचर ओरिजिन आफ्टर ऑल एक लौते क्रिएचर है जो कि उसके होम प्लेनेट से यहाँ पे आया है। मुरुषा भी यहाँ से चला जाता है, जिसके बाद जो टीचर ओरिजिन और लू फैंग होता है वो स्टार टावर के अंदर चले जाते हैं। जो लू फैंग होता है वो युआनजू को स्टार टावर के एक रूम के अंदर लेके जाता है एंड इस फ्लोर के अंदर, जिस फ्लोर के अंदर वो लोग आए थे, इस फ्लोर के अंदर काफी सारी आइटम्स हम लोग को देखने के लिए मिल सकती थी। इन सारे आइटम्स के अंदर हम लोग को काफी सारे इनहेरिटेंस बुक्स, काफी सारी precious medicine, material, rare treasure, weapon, secret treasure और काफी कुछ था। यहाँ पे वो सारी चीजें थी जो कि लू फैंग को हार्ट शैडो सेक्ट को हराने के बाद मिली थी। आफ्टर ऑल ये सारी की सारी चीजें वैसे तो बहुत सारी थी, लेकिन ये सारी चीजें लू फैंग के लिए किसी काम की नहीं थी, क्योंकि जो लू फैंग था वो चौथ रिलम के ऊपर पहुँच चुका था। ये सारी की सारी चीजें उसे तब काम आती जब वो एक इटरनल ट्रू गॉड होता। जिंग सेक्ट था वो हमेशा एलाइट डिसाइपल को ही कल्टीवेट करता था, तो नेचुरली उनके पास ये सारी जितने भी ट्रेजर्स थे वो सारे के सारे रेयर ट्रेजर्स थे। जब ओरिजिनल एंसेस्टर यानी कि टीचर ओरिजिन इन सारे ट्रेजर्स को देखते तो वो काफी ज्यादा शॉक हो जाता है। यहाँ पे काफी सारे ट्रेजर्स थे, इवन यहाँ पे काफी सारे गॉड किंग लेवल के भी ट्रेजर्स थे, तो भी काफी ज्यादा कैजुअली पड़े हुए थे। वही जो टीचर ओरिजिन होता है वो लू फैंग से कहता है कि वो युआनजिन सिटी के अंदर काफी ज्यादा मेहनत करते थे। वो इतनी सारी मेहनत इसलिए करते थे ताकि वो थोड़े बहुत मेरिट्स के पॉइंट्स इकट्ठा कर सके एंड बाद में इन पॉइंट्स को ट्रेजर्स के थ्रू एक्सचेंज कर सके। लेकिन गाइस एक एक ट्रेजर के लिए इनको काफी ज्यादा मशक्कत करनी पड़ती थी, काफी सारे पॉइंट्स इकट्ठा करने पड़ते थे। आज उसके सामने ऑलरेडी इतने सारे ट्रेजर्स पड़े हुए हैं। युआनजू कहीं ना कहीं समझ चुका था कि ये सारे के सारे ट्रेजर्स लू फैंग ने उसी के लिए रखे हैं। वो कहता है कि मुझे अभी उन सारे के सारे ऑर्डिनरी लोगों के लिए काफी ज्यादा बुरा लग रहा है जो कि यूनजिन सिटी के अंदर काफी ज्यादा मेहनत करते हैं ट्रेजर्स के लिए। एक्चुअल में जो लू फैंग था वो हमेशा से टीचर ओरिजिन की काफी ज्यादा मदद करना चाहता था, लेकिन पहले जो लू फैंग था उसके पास भी काफी ज्यादा लिमिटेड रिसोर्सेज थे एंड जो भी उसे इनहेरिटेंस के थ्रू मिले थे यानी कि डुआंगडोंग रिवर के इनहेरिटेंस या फिर वर्ल्ड ऑफ जिन के इनहेरिटेंस के थ्रू, उन सारे रिसोर्सेज को पहले उसे खुद प्रैक्टिस करना पड़ता होता था एंड फिर वो बाद में जाके टीचर ओरिजिन को उन सारे रिसोर्सेज को पास आउट कर सकता था।
एज अ मेमोरी स्टोन के फॉर्म के अंदर। फाइनली वो लोग ओरिजिन कॉन्टिनेंट के अंदर एक दूसरे से मिल चुके हैं। तो जो लू फेंग था वो ओरिजिनल एंसेस्टर को डायरेक्टली अपने रिसोर्सेज दे सकता था। लू फेंग ओरिजिनल एंसेस्टर से कहता है कि यहाँ पे जितने भी रिसोर्सेज है, ये सारे आपके हैं। आप इनमें से कोई भी रिसोर्सेज चुन सकते हो। यहाँ पे सारे रिसोर्सेज को काफ़ी ज़्यादा प्लान मैनर के अंदर रखा गया था। लू फेंग ने ये सारी चीज़ें इसलिए करके रखी थी क्योंकि उसे लगता था कि फ्यूचर के अंदर काफ़ी सारे जो यंग जनरेशन के अंदर उसके दोस्त होंगे, उसके होम प्लानट से लोग होंगे, वो मे भी ओरिजिन कॉन्टिनेंट के अंदर आएँगे एंड उनके लिए लू फेंग के सारे के सारे ट्रेजर्स उनको प्रोवाइड कर सकता है। देखा जाए तो जो लू फैंग था, वो जब एक इटरनल ट्रू गॉड था, तभी भी वो काफ़ी ज़्यादा एलाइट वाली ज़िंदगी जीता था। क्योंकि जो लू फैंग था, वो लाखों के अंदर सौदे करता था। हुआंग सिटी के अंदर भी वो लाखों लाखों रुपए लिया करता था, किसी से भी, किसी को भी एसेसिनेट वगैरह करने का, वरना उसे कहीं ना कहीं से चॉस क्रिस्टल्स और चॉस स्टोन्स मिल ही जाते थे। वही अगर टीचर ओरिजिन की बात की जाए तो उनको पूरा अगर नंगा भी कर दिया जाए, उनके बॉडी के ऊपर जितने भी ट्रेजर्स थे, वो एक लाख कॉस्मिक सैंड से ज़्यादा नहीं होंगे। लेकिन वही इस वक्त जो उनके सामने ट्रेजर्स थे, उनकी जो कीमत थी, वो लगभग लगभग tens of billions of cosmic sand के आसपास होगी। फिर जो लू फैंग होता है, वो स्माइल करते हुए कहता है कि एक बार जैसी बाकी के ह्यूमन कल्टीवेटर्स यहाँ पे आएँगे, ये शायद से ट्रेजर्स काफ़ी ज़्यादा कम पड़ जाएँगे। लेकिन फ़िलहाल मैं अभी इतना दूर का नहीं सोच सकता। फ़िलहाल टीचर ओरिजिन आप यहाँ पे बैठ के अपना कल्टीवेशन कर सकते हो। यहाँ पे आपको कोई भी डिस्टर्ब नहीं करेगा। आप यहाँ पे जितना ज़्यादा लंबे टाइम तक चाहो, उतने ज़्यादा लंबे टाइम तक कल्टीवेशन कर सकते हो। एंड अगर आपको कहीं बाहर जाने का मन करता है तो प्लीज़ मुझे एक बार बता देना। ओरिजिन एंसेस्टर इस वक्त काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड होता है। वो लू फेंग से कहता है, ज़रूर, अभी तुम अपने कामों के अंदर लग सकते हो। आफ्टर ऑल वो भी काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड थे इन सारे रिसोर्सेज को लेके। आफ्टर ऑल इतने सालों के बाद वो जितना चाहे उतने सारे रिसोर्सेज को यूटिलाइज कर सकते थे। इसके बाद लू फैंग उस फ्लोर से निकल जाता है स्टार टावर के एंड वो एक दूसरे फ्लोर के ऊपर आ जाता है। इस पहले जब लू फैंग कल्टीवेट करता था तो उसे बीच बीच में प्रीचर ओरिजिन से मिलने के लिए जाना पड़ता था, क्योंकि ओरिजिन कॉन्टिनेंट के अंदर ये लोग एक दूसरे से नहीं मिल सकते थे, इसलिए जो लू फैंग था वो अपने इनकार्नेशन से मिला करता था टीचर ओरिजिन से, वो भी अपने होम प्लेनेट के अंदर, जहाँ पे बस इनकी कुछ स्पिरिट्स मिलती थी एंड ये लोग आपस में कुछ इन्फॉर्मेशन वगैरह शेयर करते थे। बट क्योंकि अभी जो टीचर ओरिजिन है वो लू फैंग की साइड में ही है तो लू फैंग को अभी उनसे मिलने की भी कोई टेंशन नहीं थी। वो आराम से सालों साल कम से कम कुछ एपॉक्स तक आराम से बैठ के अपना कल्टीवेशन कर सकता था। इसके बाद जो लू फैंग होता है वो फाइनली क्रॉस लेग करके बैठ जाता है and eight revolution life form को कॉम्प्रहेंड करना स्टार्ट कर देता है। लू फैंग था, उसने पहले भी चॉज लेयर के क्रीचर्स के बारे में पढ़ा था, इसलिए उसे थोड़ी बहुत सिंपल एप्लीकेशंस पता थी लाइफ स्पिरिचुअलिटी के बारे में। बट जो भी चीज़ें लाइफ स्पिरिचुअलिटी के बारे के अंदर इस eight revolution life form diagram के अंदर लिखी हुई थी, वो काफ़ी ज़्यादा अलग थी। जो लू फैंग था, उसको कोई भी जल्दी नहीं थी, वो आराम आराम से धीरे धीरे इन सब चीज़ों को समझना एंड इन सब चीज़ों को कॉम्प्रहेंड करना स्टार्ट कर देता है। एंड फाइनली ये एपिसोड खत्म होता है यहीं पे। होप करता हूँ कि आपको ये एपिसोड पसंद आया होगा। वैसे तो ये जो एपिसोड है ये सुबह ही आ जाना चाहिए था, बट ये एपिसोड इतने रात को इसलिए डल रहा है क्योंकि जो लोग इंडिया के अंदर रह रहे होंगे उन लोगों को ऑलरेडी पता होगा कि महाराष्ट्र के अंदर इस वक्त काफ़ी ज़्यादा बारिश आ रही है एंड पुणे एंड मुंबई जैसे बड़ी सिटीज़ के अंदर तो बाढ़ आ रही है फिलहाल। एंड मैं क्योंकि पुणे के अंदर रहता हूँ तो यहाँ पे भी थोड़ा वैसा वाला ही माहौल है, तो बाढ़ से तो कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि घर मेरा थोड़ा बहुत ऊंचाई के ऊपर है, बट दिक्कत है बिजली की। तो आज सुबह से बिजली नहीं थी एंड बीच बीच में आ भी रही थी तो वो दस पंद्रह बीस मिनट के लिए आती थी एंड फिर चली जाया करती थी। इसी कारण मेरे को ये वीडियो बनाने में थोड़ा सा लेट हो गया। होप करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।